Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के गुना गुनी वाले प्रश्नों की। ऐसी ट्रिक बताऊंगा कि साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का ये कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, कोई राशि 20 वर्षों में तीन गुनी हो जाती है, साधारण ब्याज की दर ज्ञात करो। ठीक है, हमें क्या करना है, रेट पता करना है, क्या होगा। इसके लिए क्या ट्रिक है दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं अभी आपको साधारण ब्याज का बता रहा हूं। ठीक है, साधारण ब्याज का कंसेप्ट क्लियर करा देता हूं गुना गुनी वाला। ये आपका सबसे पहले मैं साधारण ब्याज बता रहा हूं, इसके बाद बताऊंगा क्या चक्रवृद्धि ब्याज का। ठीक है, पहले साधारण ब्याज का कंसेप्ट समझ लीजिए। कोई राशि 20 वर्षों में तीन गुनी हो जाती है, कितनी गुनी हो जाती है, तीन गुनी हो जाती है। क्लियर है, तीन गुनी हो जाती है। तो साधारण ब्याज की दर ज्ञात करो। इसकी क्या ट्रिक है दोस्तों, यहाँ पर देखिए, जो भी गुना या गुनी दिया गया है उसे लिखेंगे, गुना गुनी को लिखेंगे, माइनस करना है वन, हमेशा एक माइनस करना है, डिवाइड करेंगे। अगर दर दिया गया है क्वेश्चन में तो दर से डिवाइड करना है, अगर वर्ष दिया गया है तो वर्ष से डिवाइड करना है और गुने कर देना है आपको सौ। क्लियर है। अब देखिए कितने गुना आपको दिया गया था, तीन गुना, तो गुना गुनी जितना गया है वो लिखेंगे, माइनस करना है उसमें से हमेशा वन कर दिया, बटे में जो दिया जाएगा वो लिखेंगे, वर्ष दिया गया है तो वर्ष लिखेंगे, कितना वर्ष है बीस, मल्टीप्लाई किससे करना है, हमेशा सौ से करना है। क्लियर है, तीन में से एक जाएगा दो बचेगा, बटे में बीस बचेगा, गुने में सौ बचेगा। बीस से काटेंगे सौ को पाँच बार कटेगा, दो का पाँच से मल्टीप्लाई कर दो कितना हो जाएगा, दस परसेंट का आपका रेट हो जाएगा और बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। अब मुझे बताइए किसकी समझ में नहीं आया होगा। बहुत ही आसान ट्रिक है, जो भी गुना गुनी है उसे लिखेंगे, हमेशा उसमें से एक माइनस करना है। अगर क्वेश्चन में वर्ष दिया गया तो वर्ष से डिवाइड करो, रेट दिया जाएगा तो रेट से डिवाइड कर दो। क्लियर है, गुने कर दो, सो आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर दोस्तों, समझ में आ रही है बात। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, कोई राशि साधारण ब्याज पर दस परसेंट की वार्षिक दर से कितने वर्षों में दो गुनी हो जाएगी। क्लियर है, ट्रिक आपको पता है, फिर से लिख देता हूं। आपको क्या करना, गुना गुनी लिखना है, माइनस वन करना है, बटे में दर लेंगे या फिर वर्ष लेंगे, जो क्वेश्चन में दिया गया है वो लेंगे और गुने कर देंगे सौ। ठीक है, कितने गुना गुनी दिया गया है, यहाँ पर दो दिया गया है, माइनस करना है हमेशा वन, बटे में क्या लेंगे, रेट दिया गया है इस बार तो रेट ले लेंगे, कितने का रेट है दस का, गुने कर देना है सौ। क्लियर है, दो में से एक जाएगा एक, बटे में दस गुने में सौ, दस से काटेंगे सौ दस बार जाएगा, एक का दस से मल्टीप्लाई तो दस वर्ष आपका समय निकल के आ जाएगा। कितने वर्षों में दो गुनी हो जाएगी, दस वर्ष में दो गुनी हो जाएगी, तो इसका डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
क्लियर दोस्तों, समझ में आ रहा है? अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, ट्रिक कैसी लग रही है आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। क्लियर है? अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, कोई धन पाँच वर्ष में स्वयं की दो गुनी हो जाती है, यह राशि कितने वर्षों में स्वयं की छह गुनी हो जाएगी? ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, क्यों? क्योंकि इसमें यहाँ पर दो गुना दे रखा है, छह गुना भी दे रखा है। तो सबसे पहले पहला भाग हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। मैं आपको ट्रिक लिख देता हूँ, यहाँ पर ट्रिक क्या है, गुनी माइनस वन बटे में अगर दर है तो दर लेंगे, वर्ष है तो वर्ष लेंगे, गुने कर देंगे। सो आपकी ट्रिक आपको लिख गई। कितने गुना गुनी दिया गया है, दो गुना लिख लिया, माइनस करेंगे वन, क्या दिया गया, समय दिया गया, वर्ष दिया गया तो वर्ष ले लेंगे पाँच, गुने करना है सौ। क्लियर है, पहला पार्ट हो गया। दूसरा भाग देखिए क्या कह रहा है, छः गुना दे रखा है तो छः ले लेंगे, माइनस करना है हमेशा वन, बटे में क्या लेंगे, कितने वर्षों में स्वयं की छः गुनी हो जाएगी नहीं पता कितने वर्षों में, तो हम उसे एक्स मान लेते हैं और गुने कर देते हैं सौ। क्लियर है, अब ये बराबर के इस पार है सौ, ये भी इस पार है तो सौ से सौ कट जाएगा। क्लियर है, दो में से एक जाएगा एक बट्टे पाँच बराबर छः में से एक जाएगा पाँच बट्टे एक्स हो जाएगा। अब ये बराबर में है तो क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, एक्स का मल्टीप्लाई एक्स तो एक्स हो जाएगा, पाँच का मल्टीप्लाई पाँच से तो कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। हमें एक्स का मान ही तो फाइंड करना था, कितना आ गया, पच्चीस वर्ष निकल के आ गया। पूछा गया था कि कितने वर्षों में स्वयं की छह गुनी हो जाएगी, पच्चीस वर्षों में स्वयं की छह गुनी हो जाएगी। सी ऑप्शन हो जाएगा आपका सही आंसर। क्लियर दोस्तों, क्वेश्चन कैसा लगा? इसी टाइप का एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, इससे और क्लियर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, कोई धनराशि एक निश्चित समय में आठ परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से तीन गुनी हो जाती है, तो कितने प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से उतने ही समय में पाँच गुनी हो जाएगी? ये क्वेश्चन भी दोस्तों बहुत अच्छा है। ट्रिक आपको पता है क्या ट्रिक है, मैं यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व करता हूँ। अब पहला वाला भाग सॉल्व करेंगे, कितना गुना है, तीन गुना है, गुना गुनी लिखना है, उसमें से क्या करना है, हमेशा माइनस वन, बटे में रेट दिया जाएगा तो रेट लिखेंगे, समय दिया जाएगा तो समय। यहाँ पर रेट दिया गया है आठ का रेट लिख लेंगे, गुने करना है सौ, क्योंकि अब आपको ट्रिक याद हो चुकी है। बराबर बाद में कितना कह रहा है, पाँच गुना, तो पाँच लिख लेंगे, गुना में से क्या करना, माइनस वन करना है हमेशा। क्लियर है, आपसे क्या पड़ा उतने ही समय में, कितने समय में नहीं पता, उसे आप एक्स मान लीजिए, और यहाँ पर क्या करना है, गुने सौ करना है। ठीक है, ये दोस्तों सौ से सौ आपका कटेगा, तीन में से एक जाएगा दो बचेगा, बटे में आठ बराबर पाँच में से एक जाएगा चार, बटे में कितना एक्स, ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो एक्स का दो से हो जाएगा, ये दो एक्स हो जाएगा, आठ चौके कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। अब ये दो इधर से मल्टीप्लाई में दो से कट जाएगा, कितनी बार कटेगा, ये कट जाएगा दोस्तों दो से कट जाएगा सोलह बार में, इधर क्या बचेगा एक्स, तो एक्स का मान आ गया सोलह वर्ष। क्लियर है, कितना मान आ गया एक्स का, सोलह वर्ष एक्स का मान आ गया। आपसे पूछा था उतने समय में, मतलब कितने समय में, सोलह वर्ष में पाँच गुनी हो जाएगी। पहला ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्लियर दोस्तों? तो ये तो मैंने आपको बताया साधारण ब्याज के लिए। अब देख लेते हैं चक्रवृद्धि ब्याज के लिए। चक्रवृद्धि ब्याज के लिए क्या ट्रिक रहता है वो भी आप देख लीजिए। क्लियर है? अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज से पंद्रह वर्षों में दो गुना हो जाती है तो कितने समय में यह अपने से आठ गुना हो जाएगी? क्लियर है? अब बात कर रहे हैं किसकी, चक्रवृद्धि ब्याज के गुना गुनी वाले प्रश्नों की। ठीक है, आपको करना क्या है चक्रवृद्धि ब्याज में, इसमें एक ट्रिक मैं आपको बताता हूं। एक तरफ लिखना है आपको वर्ष और दूसरी तरफ आपको लिखना है क्या, गुना। वर्ष के नीचे तो आप वर्ष लिखेंगे, गुना के नीचे गुना। इसमें एक बात आपको क्या याद रखनी है, वर्ष का करना है दोस्तों आपको पहाड़ा। क्लियर है? वर्ष का करेंगे पहाड़ा और गुना की करेंगे घात। ठीक है, समझ में आ गई बात। आप देखिए कितने वर्ष की क्या आता है, पंद्रह वर्ष की। पंद्रह वर्ष है तो वर्ष के नीचे वर्ष लिख लिया। कितने गुना की बात है, दो गुना की, तो गुना के नीचे हम गुना लिखते हैं। मतलब पंद्रह वर्ष में क्या हो जाता है, दो गुना। क्लियर है? तो गुना की क्या करते हैं, घात, मतलब दो की घात एक करेंगे तो कितना रहेगा, दो ही रहेगा। क्लियर है? वर्ष का करेंगे पहाड़ा। अब वर्ष का हम पहाड़ा करेंगे, पंद्रह का पहाड़ा आगे की तरफ बढ़ाएंगे। पंद्रह दूनी कितना होता है, तीस होता है। क्यों आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि हमें आठ गुना हो जाएगी, आठ गुना तक पहुंचाना है। क्लियर है? अब क्या करेंगे, हमने वर्ष का कर दिया पहाड़ा, गुना की करेंगे घात। दो की घात अब यहाँ पर कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। ठीक है, दो की घात का कितना मतलब होता है, चार, मतलब कितनी हो गई, चार गुना हो गई तीस वर्ष में। अब हमें तो आठ गुना चाहिए तो पहाड़ा और आगे ले जाएंगे, पंद्रह दूनी तीस, फिर कितना हो जाएगा, पैंतालीस हो जाएगा पंद्रह के पहाड़े में। अब दो की घात कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। यहाँ पर करते हैं घात आगे बढ़ाते जाते हैं, यहाँ पर वर्ष का पहाड़ा, यहाँ पर दो की घात पहले एक था, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच, ऐसे करते जाएंगे और ऐसे ही इधर पहाड़ा आगे की तरफ बढ़ाते जाएंगे। दो की घात तीन का मतलब कितना है, आठ, तो हमें कितना चाहिए था, आठ गुना चाहिए था, तो आठ गुना हो गया। ये कितने वर्षों में हो गया, पैंतालीस वर्षों में आठ गुना हो गया। यही तो पूछा गया था, यह कितने समय में आठ गुना हो जाएगी, पैंतालीस वर्ष में आठ गुना हो जाएगी। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही आंसर हो गया। समझ में आए दोस्तों बात, बहुत सिंपल ट्रिक है। एक तरफ वर्ष लिखिए, एक तरफ गुना। वर्ष का करना है पहाड़ा, गुना की करनी है घात। पहाड़ा आगे बढ़ाते जाइए, ऐसे ही आप घात को आगे बढ़ाते जाइए, जितने गुना की बात है उतने गुना आपका आ जाएगा, आंसर आपका आ जाएगा। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात, क्या ट्रिक है, अच्छे समझ में आ गया। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा की गई बारह हजार रुपये धनराशि पाँच वर्ष में दो गुना हो जाती है, बीस वर्ष बाद यह कितनी हो जाएगी? ये तो बिल्कुल अलग टाइप का ही क्वेश्चन पूछ लिया है दोस्तों, कोई बात नहीं, उसी ट्रिक से सॉल्व करेंगे। एक तरफ लिखना है हमको क्या, वर्ष, एक तरफ क्या लिखना है दोस्तों हमें को गुना।
इतनी बात क्लियर है। वर्ष का क्या करना है, पहाड़ा करना है, ये बात भी आपको पता है दोस्तों। वर्ष का क्या करना है हमको, पहाड़ा, और गुना की क्या करनी है हमको, घात करनी है। क्लियर है। कितने वर्ष की बात है दोस्तों, पाँच वर्ष की बात है, तो पाँच लिख लेंगे। और पाँच वर्ष में कितना हो जाता दोस्तों, ये हो जाता दो गुना। क्लियर है, दो गुना हो गया, तो दो की घात यहाँ पर एक रहेगी, इसका मतलब क्या रहेगा, दो ही रहेगा। आप पहाड़े को आगे बढ़ाते जाइए, कब तक बढ़ाना है हमें आगे, ये बीस वर्ष बाद यह कितनी हो जाएगी ये पूछा है। अब बीस वर्ष में पहले ये चेक कर लीजिए कितना गुना हो जाएगा। ठीक है, पाँच का पहाड़ आगे बढ़ाइए, दस, फिर पंद्रह, फिर बीस। बीस वर्ष का पूछा ना तो हमने बीस तक बढ़ा लिया। ये घात गुना कितना हो जाएगा, दो की घात दो बराबर कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। पंद्रह वर्ष में कितना गुना हो जाएगा, दो की घात तीन बराबर आठ गुना हो जाएगा। बीस वर्ष में कितना गुना हो जाएगा, दो की घात चार मतलब सोलह गुना। अब बीस वर्ष में हो गया दोस्तों ये सोलह गुना। अगर आपसे यहाँ पर राशि की जगह ये कह दिया जाता कि ये बीस वर्ष में कितने गुना हो जाएगा, तो सोलह गुना हो जाएगा। बीस वर्ष में आपका आंसर सोलह गुना हो जाता। लेकिन यहाँ पर तो बारह हज़ार रुपये की राशि दी गई है। ठीक है, तो बारह हज़ार रुपये की राशि कितनी हो जाएगी बीस वर्ष बाद, सोलह गुना ही तो हो जाएगी। तो बारह हज़ार का क्या कर देंगे, सोलह गुना कर दीजिए। जितना गुना आया है उतने से मल्टीप्लाई कर दीजिए राशि में। बारह हज़ार रुपये की राशि बीस वर्ष में कितनी हो जाएगी, सोलह गुना, तो बारह हज़ार में सोलह से मल्टीप्लाई कर दो, बस आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर दोस्तों, एक दो तीन जीरो तो आपके ऐसे ही आ जाएंगे। सोलह दूनी बत्तीस का कितना आएगा, दो ही आएगा, कैरी का तीन रहेगा। सोलह एकम सोलह, कैरी का तीन कितना हो जाएगा, उन्नीस, तो वन नाइन्टी टू ये हो जाएगा सही आंसर। One ninety two D option आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों, समझ में आ गई बात। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर राशि की जगह कह देता कि 20 वर्ष बाद यह कितने गुना हो जाएगी, तो 16 गुना हो जाएगी, आपका आंसर आ जाता। राशि पूछा है ना कितने गुना हो जाएगी, राशि भी तो 16 ही गुना हो जाएगी, तो 16 गुना राशि को कर दीजिए। राशि हमने 16 गुना कर दी, आपका आंसर आ गया। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात। मैं उम्मीद करता हूं साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के ये गुना गुनी वाले प्रश्न आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे और ट्रिक भी आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।